बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ Rubina Yousaf. आज की हमारी रेसिपी है aloo bhari mirchain. सबसे पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकॉन को ज़रूर दबाएं। इससे मेरे आने वाली हर नई वीडियो आपको टाइम पर मिल सकेगी और ये बिल्कुल फ्री है। चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए हमें चाहिए दस से पंद्रह हरी मिर्चें मोटी वाली, हाफ़ कप बेसन, और इस बेसन में जो है ये तमाम पाउडर मसाले जाएंगे। हाफ़ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ़ टी स्पून नमक, हाफ़ टी स्पून Metha soda, हाफ़ टी स्पून ज़ीरा पाउडर। एक बड़ा आलू हमने इसे अच्छे से बॉईल करके मैश कर लिया है और इसमें जो मसाले जाएंगे, हाफ़ टी स्पून नमक, हाफ़ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ़ टी स्पून धनिया पाउडर, हाफ़ टी स्पून ज़ीरा पाउडर, हाफ़ टी स्पून क्रश किया हुआ अनारदाना, ऑयल फ्राई के लिए और पानी हाफ़ कप। सबसे पहले आलू में हमने अनारदाना और ये तमाम पाउडर मसाले जो हैं वो इसमें शामिल करने हैं और इन्हें अच्छे से मिक्स करना है। आप अपने टेस्ट के मुताबिक नमक मिर्च को थोड़ा कम कर सकते हैं। हम स्पाइसी बना रहे हैं, थोड़ा सा गार्निश के लिए, खूबसूरती के लिए हमने इसमें धनिया शामिल कर दिया है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तमाम मसाले जो हैं वो आलू आलू के अंदर अच्छे से मैश हो जाने चाहिए। आलू भी हमारे, ये देखें, हरी मिर्चों को हमने धोकर इनमें कट लगाकर इनके बीज जो हैं वो निकाल दिए हैं इस तरह से। अब इनके अंदर हम ये आलू का जो भरता बनाया हुआ है हमने, इसे अच्छे से इसकी फिलिंग करेंगे। इस तरह से हमने अपनी तमाम हरी मिर्चें जो हैं वो इस आलू, स्पाइसी आलू जो हमने बनाए हुए हैं इनसे फिल कर ली हैं। अब हम इसके ऊपर की कोटिंग तैयार करेंगे। बेसन लेंगे, इसमें हमने जो तमाम पाउडर मसाले आपको बताए थे वो शामिल कर देंगे। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हम इसका एक अच्छा सा पेस्ट बना लेंगे। ये ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए पेस्ट, थोड़ा थोड़ा पानी शामिल करेंगे और मिक्स करते जाएंगे। ये देखें, इस तरह से एक अच्छा सा पेस्ट हमने तैयार कर लिया है। इसकी कंसिस्टेंसी ये होनी चाहिए, ये आप देख सकते हैं। ऑयल हमने गर्म होने के लिए रख दिया था। मीडियम फ्लेम पर हम मिर्चों को फ्राई करेंगे, बेसन के अंदर डिप करते जाएंगे, एक्स्ट्रा थोड़ा सा झाड़ लेंगे और इस तरह से इन तमाम मिर्चों को कोटिंग करके ऑयल में डालते जाएंगे।
आपने इन्हें तकरीबन सात से आठ मिनट तक फ्राई करना है ताकि ये क्रिस्पी हो जाएं। एक साइड हमने दो से तीन मिनट के बाद टर्न कर दी है। देखें कितना प्यारा सा कलर आया है। अगर आपको लगे ऑयल ज़्यादा गर्म है तो आंच जो है वो कम कर लें। आपने इन्हें जलाना नहीं है। इस तरह टर्न कर कर के इनको अच्छे से क्रिस्पी फ्राई कर लेना है। ये हमारी फ्राई हो चुकी हैं, इन्हें हमने निकाल लिया है। इसी तरह तमाम बाकी बची हुई मिर्चों को भी फ्राई कर लेंगे। इन्हें इस तरह से हिलाते जाएंगे ताकि ये जले नहीं। ये बहुत ही क्रिस्पी तैयार होती हैं। अगर आप इन्हें जल्दी निकालेंगे तो ये ज़्यादा क्रिस्पी नहीं होंगी, इसलिए इन्हें थोड़ा सा टाइम दीजिएगा। मज़ेदार हमारी आलू भरी मिर्चें तैयार हैं। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।